नमस्कार, आज हम आप लोगों के साथ तीसी अलसी के सूखी चटनी का रेसिपी शेयर करे जाते हैं। तो ये चटनी खाए में तो काफ़ी स्वादिष्ट बन के होले, पर उसे कई गुना ज़्यादा ही पौष्टिक बन के तैयार होले। काहे कि तीसी अलसी के अंदर भरपूर मात्रा में omega three, B twelve, vitamin D और भी अन्य पोषक तत्व पावल जाला जो उनके शरीर के लिए काफ़ी आवश्यक होला। तो यदि आप इस तरह से चटनी बना के बच्चों के भी देब ना तो बच्चे भी काफ़ी एके पसंद करिए। तो ये चटनी के आप बच्चों से बूढ़े सबके दे सकीला। थोड़ी सी चटनी गर्म रह तो ज़्यादा मात्रा में ना दें, थोड़ी थोड़ी मात्रा में आप एके रोज दे सकीला। और ये चटनी के आप बना के रख देब ना तो पंद्रह से बीस दिन तक बिल्कुल भी ना खराब होले। तो तीसी का सूखी चटनी बनाने के लिए यहाँ पर हम एक कप तीसी ले लें। तो तीसी भुने से पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा लहसुन के भून लेते हैं। तो आठ से दस लहसुन का कली मध्यम आंच पर भून लें। जब ये पे हल्की सा चित्ती आ जाए तब एक अलग बर्तन में निकाल लें और अब इसी कढ़ाई में ये तीसी के मध्यम आंच पर भून लें। तो जैसे जैसे तीसी भूने लेना तो वो थोड़ा सा फूटे शुरू हो जाले और कढ़ाई से बाहर छटके लगले। तो जब ज़्यादा कढ़ाई से बाहर छटके लगे तो आँच के एकदम धीमी करके एक ढक के थोड़ी देर के लिए भून लें और जब थोड़ा सा छटकल बंद कर दे तो फिर से ढक्कन खोल के और आँच के तेज़ करके के भूनी। तो मुश्किल से चार से पाँच मिनट मध्यम और तेज़ करके आप भूनब तो चार पाँच से पाँच मिनट के अंदर आपका तीसी भून के तैयार हो जाए। और जैसे जैसे आपका तीसी भुनी ना एक अंदर बहुत एक प्यारी सा सुगंध उठे लगेले। और जब भून के तैयार हो जाए तो आप दो चार दाना मुंह में डाल के देखें तो एकदम सोन सोन स्वाद आवे लगे तो समझ लें कि आपका तीसी भून के तैयार हो गई है। और जब तीसी आपका भून जाले ना तो थोड़ा सा एक रंग भी गाढ़ा हो जाला तो आप समझ लें कि आपका तीसी भून के तैयार हो गई है। तो जब आपका तीसी इस तरह से भून के तैयार हो जाए तो एक गैस के बंद करके थोड़ी देर के लिए ठंडा होके के रख दें। और गैस के बंद करने के बाद इनमें चार से पाँच लाल मिर्च डाल दें और लाल मिर्च डाल के एक एक साथ तीसी के साथ चला दें तो तीसी थोड़ी सा गर्म या गर्मी के कारण ये लाल मिर्च भी थोड़ा सा कुरकुरी हो जाए। तीसी के चटनी का जौन स्वाद होला वो तीसी के भुने के ऊपर ही निर्भर होला। जितना बढ़िया से आपका तीसी भून के तैयार होई उतना बढ़िया आपका चटनी बन के तैयार होई। तो बस अब एक ठंडा होके के लिए रख देवे के है। और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो एक मिक्सी के जार में स्वाद के अनुसार नमक डाल के पीस लेवे के है। तो एमें लहसुन अभी ना डाले के है। लहसुन यदि आप पहले डाल दें तो ये चटनी अच्छी तरह से ना पिसा ले। और ये चटनी के दरदरा पीस के तैयार कर लेवे के। तो ये चटनी ज़्यादा महीन ना होले, थोड़ी सा दरदरी होले। तो इनमें से आधा से ज़्यादा चटनी आप निकाल लें अलग बर्तन में और जो नहीं लहसुन भून के तैयार भला ना एकरे साथ ये चटनी के पीस लें। तो लहसुन डाले के बाद आपकी मिक्सी के जार के लगातार ना चलावे के है, थोड़ी देर तक मिक्सी के जार के चलावे के फिर बंद कर देवे के फिर चलावे के फिर बंद कर देवे के। इस तरह से आप चलाए तो आपका लहसुन के साथ ही चटनी एकदम अच्छी तरह से पीस के तैयार हो जाए। अब ये दोनों चटनी के इकट्ठा अच्छी तरह से बड़े बर्तन में रख के हाथ से मिला लेवे के और मिलावे के बाद आपका ये चटनी एकदम बन के तैयार हो गई है। आप इके रख के एक महीना तक खा सकीला। ये रोटी के साथ, पराठा के साथ या फिर दाल चावल के साथ खाए खाए में बहुत ही स्वादिष्ट होले। और आप लोगन के हम पहले ही बतौले कि ये स्वादिष्ट ज़्यादा पौष्टिक होले। तो जे लोग शाकाहारी होकर हमरे तरह से ते तो ये चटनी का जरूर सेवन करें, काहे कि ओमेगा थ्री भरपूर मात्रा में पावल जाला जो उनकी मछली में पावल जाला। तो जो लोग शाकाहारी होला ते मछली ना खाला तो ये चटनी का सेवन जरूर करें।
तो यदि ई वीडियो आप लोगन के थोड़ा भी अपनी भाषा भोजपुरी में पसंद आई हो तो वीडियो के लाइक शेयर कमेंट कर बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करके नीचे जरूर बतावल करें कि आप लोगन के वीडियो अपनी भाषा भोजपुरी में कैसन लगत है। तो मिलत है फिर अगले किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।